नमस्कार, आप देख रहे हैं दिल्ली ग्लो न्यूज और मैं हूं आपके साथ सपना मद्देशिया। शुरुआत करते हैं आज की कुछ खास खबरों से।
बापूनगर झालामंड में हो रही रात आठ बजे से ग्यारह बजे तक दस दिवसीय रामलीला आयोजन के प्रसंग में सीता स्वयंवर हुआ। जब राजा जनक ने कहा कि इस सभा में कोई ऐसा योद्धा राजा नहीं है तो क्या धनुष को उठा सके? मुझे ऐसा लगता है कि सीता के स्वयंवर की शर्त यह थी कि जो भी शिवजी के इस धनुष को उठा उस पर प्रत्यंचा चढ़ा देगा, सीता उसी के गले में वरमाला डालेगी। तो वही यहीं पर मेरी बहुत बड़ी भूल थी। मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि मेरी पुत्री कुंवारी रहेगी, क्योंकि इस सभा में बैठे सभी इनमें कोई योद्धा नहीं है। ऐसा सुनकर लक्ष्मण जी क्रोधित हो गए और श्री राम अपने भाई लक्ष्मण को क्रोधित देख गुरुदेव से आज्ञा लेकर धनुष को उठाने के लिए खड़े उठे। श्री राम जी ने धनुष को उठा उस पर प्रत्यंचा चढ़ा दी। सभी श्रद्धालुओं ने जय श्री राम जय घोष से पंडाल को गुंजायमान कर दिया। इस प्रकार माता सीता ने श्री राम को वरमाला पहनाकर स्वयंवर की रचना पूर्ण हुई। गौ भक्त दयाल राम प्रजापत ने बताया कि काशी से आए हुए रामलीला के कलाकारों को सभी गांव नगर कॉलोनी वासियों को बहुत ही स्नेह और प्यार मिला और हर व्यक्ति राम भक्त अपने घर भोजन प्रसादी के लिए निमंत्रण दे रहे हैं। इसका तन मन धन से सहयोग कर रहे हैं और ऐसे में सहयोगियों का सहयोग प्रेम मिल रहा है। रामलीला समिति द्वारा सहयोगियों का साफा एवं दुपट्टा पहनाकर स्वागत किया गया। समाज सेवी गौभक्त दयाल राम प्रजापत, किशोर सिंह चुंडावत, खेताराम प्रजापत, राकेश कुमार पंच, विष्णु जी, सुरेश कुमार नागौरी, राजेश कुमार ज्योराम हरकिया, शिव सिंह राजपुरोहित, महिपाल बिश्नोई, मुन्नालाल गोरख राम, प्रेम राम बठानिया, जगदीश जोशी, ताराचंद, ओम राम जगरवाल एवं हंसराज विनोद कुमार पोखराज बनावाटिया, नंदकिशोर, इन सभी समाज सेवियों का रामलीला आयोजित करने में सहयोग रहा।